Hi friend, welcome back to my channel. आज हम बनाएँगे हरे मटर की खस्ता कचौरी। बहुत ही टेस्टी रेसिपी। इसे बनाने के लिए हम सबसे पहले इसका आटा तैयार करेंगे। आटे के लिए यहाँ हम लेंगे दो कटोरी मैदा। अब डालेंगे थोड़ी सी अजवाइन क्रश की हुई, आधा चम्मच नमक। इन सबको अच्छे से मिला लेंगे। अब डालेंगे वन फोर्थ कप ऑयल। आप घी भी डाल सकते हैं। ये अच्छे से मोयन कर लेंगे। देखिए अच्छे से मोयन हो गया है ये। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका एक डो तैयार कर लेंगे। यहाँ देखिए हमारा डो तैयार हो गया, एकदम सॉफ्ट सा है। इसे हम थोड़ी देर सेट होने के लिए रख देंगे। जब तक हमारा आटा सेट हो रहा है, हम तब तक बाकी की तैयारी कर लेंगे। यहाँ मैंने लिया आधा किलो ताज़ी मटर। इसे हम मिक्सी जार में डालेंगे। डालेंगे हरी धनिया की पत्ती, छः से सात हरी मिर्च, आधा इंच अदरक का टुकड़ा। अब बिना पानी डाले इसे हम दरदरा पीस लेंगे। यहाँ देखिए हमने इसे दरदरा सा पीस लिया है, बहुत बारीक नहीं पीसेंगे। हम एक पैन लेंगे, उस पर डालेंगे एक चम्मच घी, हम डालेंगे आधा चम्मच ज़ीरा, थोड़ी सी अजवाइन, थोड़ी सी कुटी हुई सौंफ। अब इसमें हम डालेंगे दो चम्मच बेसन, आधा चम्मच हल्दी पाउडर। इन्हें हम अच्छे से भून लेंगे। यहाँ देखिए हमारा बेसन भून गया है। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच खटाई पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर, एक चम्मच नमक। इन सबको अच्छे से भून लेंगे। यहाँ देखिए हमारा सारा मसाला अच्छे से भून गया। अब इसमें हम पिसी हुई मटर डाल देंगे। अब पाँच मिनट इन्हें भी अच्छे से भून लेंगे मसाले के साथ। यहाँ देखिए मटर अच्छे से भून गई है। आप इसमें नमक और मिर्चा आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम इसकी फ्लेम ऑफ कर देंगे। थोड़ी सी कटी हुई धनिया की पत्ती और डाल देंगे, अच्छे से मिला देंगे।
अब हम इसमें इसकी छोटी छोटी बॉल बना लेंगे। ऐसे बना बना के हम इसे प्लेट में रख लेंगे। यहाँ देखिए हमने सारी बॉल्स बना लिए हैं। यहाँ देखिए आटा भी हमारा सेट हो गया, इसे हल्का सा चिकना कर लेंगे। और इसकी भी हम छोटी छोटी बॉल बना के रख लेंगे इसी तरीके से। अब हम एक आटे का एक छोटी सी लोई लेंगे और उसे हल्का सा प्रेस कर देंगे हाथ से। और इसमें एक छोटी इसकी एक बॉल इसमें रख के हल्का सा दबाते हुए इसे इसे बंद कर देंगे। और इसे हाथ से ही हल्का हल्का सा प्रेस करेंगे। आप चाहे तो इसे ऐसे हल्का हल्का प्रेस कर सकते हैं या फिर बेलन से बेल भी सकते हैं। यहाँ मैंने पहले से कढ़ाई में तेल गरम करने के लिए रख दिया था। याद रहे, तेल बहुत गरम नहीं रखेंगे और मीडियम फ्लेम पे इसे तल लेंगे। यहाँ देखिए, कचौरी कैसे फूल फूल के ऊपर हो गई हैं। इन्हें हम पलट देंगे। देखिए, अच्छे से फ्राई हो गई, इसे हम निकाल लेंगे अब। ये रही हमारी मटर की खस्ता कचौरी। आपको मेरी ये मटर की कचौरी की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक, शेयर एंड कमेंट करना ना भूलें। Thank you.